यहाँ पे आपके सामने चैप्टर्स के नाम है टॉपिक वाइज, यहाँ पे आपके पास उनके कॉन्सेप्ट वीडियोस के लिंक है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के भी लिंक आपके पास एक ही फाइल में है। अगर आपने ये Master PDF File डाउनलोड नहीं किया है तो अभी डाउनलोड करें, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है। तो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the channel. और यहाँ हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JEE Main 2021 August attempt के क्वेश्चंस। इस वीडियो में हम लोग units and dimension, errors and vectors पे आए सारे सवाल को देखने वाले हैं और टोटल 17 क्वेश्चंस पूछे गए थे इस पूरे सेक्शन से मिला के। ठीक है, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और इस वीडियो को देखने से पहले अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, specially on units and dimension या फिर स्क्रू गेज, Vernier Caliper, तो सभी का ये जो लिंक यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये लिंक आपको नीचे भी मिलेगा। एट द सेम टाइम आपको ये जो Question PDF है, ये पीडीएफ भी आपको नीचे मिलेगा, ताकि आप पहले सारे सवालों को खुद से अटेम्प्ट करें और उसके बाद यहाँ पे आके डिस्कशन को देखें। ठीक है, चलिए, तो ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन है जो कि डायरेक्टली वेक्टर से एक सवाल पूछा गया है। सवाल में हमसे कहता है the magnitude of vectors OA, OB and OC in the given figures are equal. The direction of OA plus OB minus OC vector with x axis will be what? So basically हमको एंगल निकालना है। What is the angle made by this thing OA vector plus OB vector minus OC vector with the x axis? ठीक है, अब इस सवाल को करने का दो तरीका हो सकता है। एक तो आप, अ, सिंपल तरीके से जाए, यानी कि आप इस OA वेक्टर को आई कैप और जे कैप के टर्म्स में लिखे, OC को भी लिखे, OB को लि-, को भी लिखे, और आप यहाँ पे जो आपको इक्वेशन दिया हुआ है वहाँ पे सब्स्टिट्यूट करें, फिर आपको आई और जे के टर्म्स में एक, अ, नेट वैल्यू आने वाली है। ठीक है, वहाँ से हम लोग टैन थीटा निकाल सकते हैं। या फिर यहाँ पे आप एक और काम कर सकते हैं, हमको यहाँ पे दिया हुआ है OA vector plus OB vector plus, basically अगर आप इसको ध्यान से देखिए तो ये कुछ नहीं, ये आपको OA vector plus OB vector plus minus of OC vector है। And what is minus of OC vector? आपको क्वेश्चन में OC वेक्टर दे रखा है, तो माइनस OC वेक्टर ठीक इसके अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, कुछ इस तरीके से। तो ये हो गया आपको बेसिकली माइनस OC वेक्टर। अब हमें क्या करना है, इस वेक्टर को, इस वेक्टर को और इस वेक्टर को ऐड कर देना है, इनका रिजल्टेंट निकाल देना है। तो चलिए देखिए, ये हमारे पास डायग्राम यहाँ पे पहले से बना हुआ है, हमने ऑलरेडी इस वाले प्लस OC को पलट दिया है, तो ये आपको बेसिकली माइनस OC वेक्टर है। और हमें सवाल में ये भी बोलता है कि मैग्नीट्यूड इन तीनों वेक्टर्स का एक ही है, तो मान लेते हैं इनका जो मैग्नीट्यूड है वो कैपिटल आर है, ऐसा मान लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना होता है हमें, हमें यहाँ पे बेसिकली इन सारे वेक्टर्स का, इन सारे वेक्टर्स का x के अलोंग और y के अलोंग कंपोनेंट लिख लेना चाहिए। तो अगर हम बात करें यहाँ पे x के अलोंग, एक्स के अलोंग, तो एक्स के अलोंग आपका जो वेक्टर आएगा ओ ए के वजह से वो कितना हो जाएगा, ओ ए कॉस 30 डिग्री यानी कि R cos 30 degree plus O C के वजह से ये आपको 45 डिग्री है यानी कि आर कॉस 45 डिग्री। तो एक काम करते हैं ना, इसको हम लोग इस तरीके से लिख लेते हैं, आर कॉस 45 मतलब आर बाई रूट टू, और यहाँ पे जो अपना आर कॉस 30 डिग्री है इसे हम लिख सकते थे root three by two plus ये जो अपना ओ बी है ये एंगल 60 डिग्री है which means R cos 60 degree यानी कि आर बाई टू। अच्छा, जहाँ तक बात अपने पास है वाई एक्सिस में, तो ओ ए का तो ऊपर की तरफ आने वाला है, ओ ए का ऊपर की तरफ आएगा which is nothing but your R sine 30 degree which is R by two, है ना, R sine 30 degree R by two है। अच्छा, जहाँ तक बात ओ सी का है, ओ सी का डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने वाला है विच इज व्हाट, ये सबका मैग्नीट्यूड आर है तो आर साइन 45 डिग्री, लेकिन वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है तो ऊपर की तरफ क्या लिखेंगे, minus R by root two. I hope आपको समझ में आ रहा है। ओ बी का डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने वाला है कितना, कितना आएगा, आर साइन 60 डिग्री, तो हम उसे, अ, रूट थ्री आर बाई टू लिखेंगे, लेकिन ऊपर जब लिखेंगे तो minus root three R by two लिख देंगे। हमारे पास इन तीनों येलो वेक्टर्स को रिजॉल्व करके वाई एक्सिस में ये पिंक वाला बनता है और एक्स एक्सिस में ये ब्लू वाला बनता है, ठीक है। अब हमसे पूछा गया है angle made by the resultant with the X axis, with the X axis, तो वो कितना हो जाएगा, tan theta, tan theta is nothing but your this y component, that is your r by 2 minus r by root 2 minus root 3 r by 2 whole divided by this one, this your x component which is your root 3 r by 2 plus r by root 2 plus r by 2, ठीक है। अब क्या कर सकते हो, पहली बात तो आपका ये जो r है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से सलट जाएगा। अब आप क्या करो, आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को 2 से मल्टीप्लाई कर दो, तो जब 2 से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करोगे तो ये 1 हो जाएगा, ये माइनस रूट टू हो जाएगा और ये माइनस रूट थ्री हो जाएगा, डिवाइडेड बाई ये आपका रूट थ्री हो जाएगा, ये आपका रूट टू हो जाएगा और ये आपको 1 हो जाएगा। This is your tan theta, यानी थीटा को हम लिख सकते थे tan inverse of this thing. So ये बेसिकली आपको टैन इनवर्स इतना हो जाएगा, and this is matching up with which which one, option number 1। So option number 1 आपका इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए, आई होप आपको ये सवाल समझ में आया है। अब ये सवाल देखिए, ये सवाल आपका स्क्रू गेज का सवाल है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन तब अगर आपको स्क्रू गेज के कॉन्सेप्ट पे क्लैरिटी है तो ठीक है। पॉजिटिव एरर क्या है, नेगेटिव एरर क्या है, and so on. So in a screw gauge, fifth division of the circular scale coincides with the reference line when the ratchet is closed. ठीक है, यानी कि यहाँ पे कुछ एरर है ऑलरेडी, जब आपका रैचेट क्लोज था तो फिफ्थ डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है with the reference line, with the reference line. Let me mark it over here, highlight it. Fifth division of the circular scale coincides with the reference line. ठीक है, there are 50 divisions on the circular scale and the main scale moves by 0.5 mm on a complete rotation. तो जब आप एक कंप्लीट रोटेशन देते हो, राइट, तो 0.5 mm का डिस्प्लेसमेंट होता है। सो बेसिकली पिच आपका 0.5 mm है और number of divisions on the circular scale is 50। For a particular observation, the reading on the main scale is 5 millimeters and the 20th division of the circular scale coincides with the reference line. Calculate the true reading, right? Calculate the true reading. तो सबसे पहली बात, ये आपका कुछ सिचुएशन है जब आपका रैचेट क्लोज्ड था, है ना। हमसे क्या बोलता है, जो आपका फिफ्थ डिवीजन है वो आपको कोइंसाइड कर रहा है रेफरेंस लाइन से, रेफरेंस लाइन से। सो यहाँ पे आपके पास ऑलरेडी कुछ एरर है। कुछ भी करने से पहले हमें निकालना पड़ेगा कि लीस्ट काउंट कितना है इस स्क्रू गेज का। सो आपका जो लीस्ट काउंट होता है that is nothing but your pitch upon total number of division on the circular scale. ठीक है ना, pitch is given as point five, point five M M, ठीक है, और नंबर ऑफ डिविजन्स हमको क्वेश्चन में देखा है 50। सो ये आपको हो गया 0.01 mm। तो ये तो हो गया जनाब आपका least count. Now what is the error over here? Fifth division coincide कर रहा है, यानी जो आपका एरर है that is nothing but your least count multiplied by जो डिवीजन मैच कर रहा है which is the fifth one. तो ये आपको हो जाएगा 0.05 mm। और ये आपको एक पॉजिटिव एरर है, ये आपको एक पॉजिटिव जीरो एरर है। आई होप आपको कॉन्सेप्ट पता है, नहीं पता है तो आप स्क्रू गेज वाले वीडियो को जरूर से देखिए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका बेसिकली एक पॉजिटिव जीरो एरर है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें, अगर आपने पहले नहीं भी पढ़ा, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, जब आपका रैचेट क्लोज होता है ना, सो बेसिकली इस वाले चीज को इस जीरो के ऊपर एग्जैक्टली होना चाहिए था, लेकिन है नहीं। सो बेसिकली ऑलरेडी जब रैचेट क्लोज्ड है, ऑलरेडी कुछ रीडिंग यहाँ पे है, देख सकते हो ना, ऑलरेडी यहाँ पे कुछ रीडिंग है। सो आप जब फाइनल रीडिंग लोगे तो आपको ये वाली चीज उसमें से सब्ट्रैक्ट करनी होगी, सब्ट्रैक्ट करनी होगी। और ये जो चीज है यही हमने अभी अभी सॉल्व किया है कि ये आपका जो एरर है, जीरो पॉजिटिव एरर जो आपका होता है, आप उसको सब्ट्रैक्ट करते हो रीडिंग में से। अच्छा, हमसे क्या बोला गया है, Uh, for a particular observation, the reading on the main scale is 5 millimeters and the 20th division of the circular scale coincides with the reference line. तो बताइए ट्रू रीडिंग क्या है? तो जो आपका ट्रू रीडिंग होगा that is equal to 5 mm plus 20 divisions multiplied by least count minus error, minus error. So 5 plus 20 multiplied by 0.01 minus 0.05. This is your 5 plus, uh, 0.2 minus 0.05. So this is going to be 5.15 mm and this is your option number third. ठीक है, चलिए moving on to the next question, question number 3। चलिए, तो इस पूरे सेशन में आप देखेंगे कि डायमेंशन के बहुत सवाल मिलने वाले हैं आपको। टोटल 17 क्वेश्चन है, तो 10 से ज़्यादा क्वेश्चन डायमेंशन पे ही है। सवाल में हमसे क्या बोलता है, if E, L, M and G denotes the quantities as energy, पहले इसको हाईलाइट कर लेते हैं, ये आपका एनर्जी है, L is your angular momentum, mass, and this fellow is your what, constant of gravitation, G is your gravitational constant. Then the dimensions of P in the formula, right? तो P की डायमेंशन क्या होने वाली है? देखिए, एक तरीका तो ये है कि आप E का डायमेंशन लिखे, एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन लिखे, मास का डायमेंशन लिखे और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का डायमेंशन लिखे, फिर यहाँ पे जो पावर्स दिया है उसको पुट करें, फिर आपको रिजल्ट निकल के आएगा, उससे भी सवाल आपका सॉल्व हो जाएगा। और क्या तरीका हो सकता है, ध्यान से देखिए। हमारे पास फॉर्मूला दिया है P का, P is equal to energy angular momentum squared mass to the power minus five gravitational constant minus two. ठीक है, एक काम करते हैं, कोशिश करते हैं L और कैपिटल G इन सभी को एनर्जी के टर्म्स में लिखने का। ठीक है, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है that is energy is equal to किसी दो मास के बीच में जो आपको एनर्जी होता है, और हम यहाँ पे सिर्फ बात कर रहे हैं मैग्नीट्यूड की, हमें सिर्फ डायमेंशन देखना है, राइट। सो, uh, दो मास के बीच का जो आपका एनर्जी होगा that is your G M one M two, यानी कि G M square divided by your distance, right. अच्छा, तो हम हमारे पास ये एक, अ, फॉर्मूला निकल के आ रहा है, तो जी को हम बेसिकली यहाँ पे लिख सकते थे E into R divided by M square. ठीक है, तो रिप्लेस कर देंगे। अच्छा, बात आती है आपकी एंगुलर मोमेंटम की, तो उसको कैसे रिप्लेस कर सकते हैं? तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है काइनेटिक एनर्जी का, that is energy is equal to half I omega square, right, half I omega square. अगर हम यहाँ पे ऊपर में भी एक आई लिख दे और नीचे में भी एक आई लिख दे, तो आई ओमेगा आपका होता है व्हाट, एंगुलर मोमेंटम। तो आई ओमेगा स्क्वायर है ऊपर, तो, तो इसको हम यहाँ से हटा के लिख सकते थे टेक्निकली एल स्क्वायर, यानी कि मेरे पास एल स्क्वायर आ गया है two E and I is your moment of inertia. तो इसको यहाँ पे लाके हम अब सब्स्टिट्यूट करते हैं। ई एल स्क्वायर की जगह आप लिखोगे यहाँ पे two E I, I is your moment of inertia, mass को आप नीचे ले जाओ, ये वाले मास को, तो पावर 5 है, और ये आपका, डिनोमिनेटर में है आपका बेसिकली ये जी स्क्वायर, तो इसको करना पड़ेगा स्क्वायर, यानी कि E square R square and M to the power four, ठीक है। अच्छा है, अब देखते हैं यहाँ से आपका ई से ई खत्म हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान से देखिए ये आपका ऐसे खत्म हो जाएगा, ठीक है। आपके पास बच रहा है I upon M R square और टू है, टू तो बेसिकली कांस्टेंट है। आप ध्यान से देखिए आई जो है वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, वो basically dimension wise M R square के हिसाब से लिखा जाएगा, यानी ये दोनों को आप कैंसिल कर सकते हो अगर हम लोग बात करें डायमेंशन की, यानी आपके पास यहाँ पे कुछ नहीं बचने वाला है। सो पी का डायमेंशन क्या है? कुछ नहीं, it is a dimensionless quantity. So M zero, L zero and T zero. समझ में आया? तो इस तरीके से भी इस सवाल को हैंडल कर सकते थे। और अगर आपको ये करने में दिक्कत होता है तो आपके पास नॉर्मल तरीका तो है ही, लेकिन वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो सकता है, ये स्पीड तरीका है, ठीक है। चलिए moving on to the next question, question number four. Again एक सवाल आपके पास वेक्टर्स का है, सवाल इजी है लेकिन वेक्टर्स में न जाने क्यों थोड़ा सा रहता है कंफ्यूजन, ठीक है। तो इस सवाल को करने के लिए आ, एक तो हमारे पास ट्रेडिशनल फॉर्मूला होता है जो आप वेक्टर्स में बहुत शुरुआत में ही सीख लेते हो। सर क्या वो फॉर्मूला है? अगर आपके पास ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, और आपके पास मान लीजिए ये आपका रिजल्टेंट है, मान लीजिए resultant vector, and this is your angle theta, this is your angle alpha, तो जो रिजल्टेंट ए के साथ एंगल बनाता है टैन अल्फा, वो क्या होता है? वो आपको होता है B sine theta upon A plus B cos theta, ठीक है। तो ये हम सभी जानते हैं, ये हम सबसे शुरुआत में ही पढ़ लेते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में ध्यान में है तो आप इस सवाल को बहुत कम टाइम में सॉल्व कर सकते हो, नहीं ध्यान में है तो आप थोड़ा बहुत यहाँ पे रिजॉल्व करके भी सॉल्व कर सकते हो, वेक्टर को रिजॉल्व करके, ठीक है। देखिए क्या दिया सवाल में, the angle between vector A and A minus B is what. तो ये आपका वेक्टर ए है, ये वाली आपकी प्लस बी वेक्टर है, तो अगर ये बी वेक्टर हो गया तो ये वाला माइनस बी वेक्टर हो जाएगा। अच्छा, अगर आप ध्यान से देखें तो ये क्या है? ये basically vector A plus minus B vector है। So what is the resultant of vector A and vector minus B? ये तो यही लाइन हो जाएगा, यही तो है रिजल्टेंट, यही तो है resultant of vector A and minus B vector. तो हमसे क्वेश्चन में तो यही पूछा गया है ना कि बताइए what is the angle between this vector and vector A. तो हमसे क्वेश्चन में बीटा ही पूछ रहा है, ठीक है। यहां तक मेरे ख्याल से बात एकदम क्लियर है। तो अगर हम लोग यहाँ पे इसको ध्यान से बनाएं, ये आपका वेक्टर ए था, राइट। ये आपका बेसिकली वेक्टर माइनस बी है, तो माइनस बी को आप बेसिकली इस तरीके से भी बना सकते थे, माइनस बी को आप इस तरीके से भी बना सकते थे। थोड़ा सा इसको और छोटा कर देते हैं, बढ़िया है, सही है। अच्छा, और ये हो गया आपका इनका रिजल्टेंट, इनका रिजल्टेंट, राइट। और हमसे ये वाली एंगल पूछी जा रही है बीटा, समझ में आ रहा है मेरे बात? ये आपका वेक्टर ए है, ये आपका वेक्टर माइनस बी है, ठीक है। Now what is the angle between vector A and vector minus B? तो देख सकते हो ना, ये आपको 120 डिग्री होगा, समझ रहे हो? अगर इस माइनस बी वाले को हम यहाँ पे लाके शिफ्ट कर दे तो ये जितना एंगल है वही इतना ये वाला भी एंगल है। So basically 120 degree is the angle between, angle between vector A and vector minus B. ये वाला एंगल हमको 120 डिग्री पता है। तो बस आपको यही फॉर्मूला को यहाँ पे आंख बंद करके लगा देना है। So what is going to be your tan beta? So tan beta is equal to, यहाँ पे बी की जगह इसका मैग्नीट्यूड पुट करेंगे तो कैपिटल बी है बेसिकली वो तो, so capital B, uh, sine 120 degrees divided by small A की जगह कैपिटल ए है plus capital B cos 120 degrees. बस इसी को हमको यहाँ पे सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आप देखिए आपका जो टैन बीटा है वो कितना हो जाएगा, capital B sine 120 degree which is nothing but your sine 90 plus 30 degree which is your cos 30, right. तो ये आपको हो जाने वाला है root three by two. Uh, capital A plus capital B cos 120 degree is going to be how much? Cos 90 plus 30 which is your minus sin 30. तो ये आपको हो जाएगा minus one by two. तो हमको यहाँ पे दिख रहा है कि ऊपर नीचे अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो ये मेरे को हो जाने वाला है root three B, two A minus B और ये आपका हो गया है टैन बीटा। तो इन्वर्स करने पे जो ऑप्शन मैच करेगा that is your option number third, ठीक है। सो ये अपना क्वेश्चन नंबर 5 है, डायमेंशन पे बेस्ड सवाल है, मैच द फॉलोइंग है। लिस्ट 1 में हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है magnetic induction, flux, permeability and magnetization, और यहाँ पे डायमेंशन से हमें मैच करना है। सबसे पहला है आपका basically capital B, right, magnetic field ही है वो बेसिकली। सो हमें फॉर्मूला यूज करना आना चाहिए। तो बी को निकालने के लिए आप फोर्स का इस्तेमाल कर सकते हो, करंट आई एल बी, तो यहाँ से आपके पास बी का फॉर्मूला बन जाता है एफ अपॉन आई एल। तो ये तो बड़ा ही सिंपल सा हो गया, क्योंकि आपको आरएचएस में जो भी चीज़ दिया उसका डायमेंशन आपको याद रहना चाहिए। फोर्स का डायमेंशन कितना होता है, M L T minus two. Current का डायमेंशन आपके पास एम्पियर ही होगा और लेंथ है नीचे, वो तो लेंथ ही होने वाला है। तो ये बेसिकली आपको हो जाएगा M A minus one T minus two. So A वाला ऑप्शन जो है आपको किसके साथ मैच करने वाला है, if I see this is going to be with third one. So A का मैचिंग हो रहा है ऑप्शन थर्ड के साथ, मतलब या लिस्ट 2 में थर्ड के साथ, ठीक है। अच्छा बी देख लेते हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स, देखिए यहाँ पे, सो फ्लक्स आपको बेसिकली होता है बी इंटू एरिया, तो ये तो बड़ा ही सिंपल हो गया, हमने ऑलरेडी यहाँ पे बी का डायमेंशन सॉल्व कर रखा है। So dimension of flux is equal to M A minus one T minus two multiplied by area का dimension which is your L square. So सिर्फ एक एल स्क्वायर इसमें और ऐड हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। सो ऑप्शन नंबर ये वाला वन के साथ ये जा रहा है, ठीक है। तो ए का थ्री और बी का वन, ए का थ्री और बी का वन। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन मैच कर रहा है which is your option number four. तो सिर्फ इसी दो को सॉल्व करने से हमारा आंसर आ गया, बट स्टिल हम लोग और भी ऑप्शंस को चेक कर लेते हैं। C one is your magnetic permeability, right. तो इसके लिए हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड का formula which is B is equal to mu naught I upon two R, right. तो यहाँ से आप देखिए म्यू नॉट जो आपका हो जाएगा B R upon I. So dimension of mu naught is equal to B का डायमेंशन हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है M A minus one T minus two multiplied by R का डायमेंशन लेंथ हो जाएगा और करंट का तो करंट ही होने वाला है। So this is going to be your M A minus two T minus two L, right. So आप देख सकते हैं ये आपको आ, किसके साथ जा रहा है, okay this one fourth one. So D का देखिए फोर्थ वन है, देखिए यहाँ पे डी का जो है यहाँ पे, अरे ये क्या कर दिया मैंने, नॉट डी का, सी का फोर्थ वन है, इसका अपना फोर्थ वन है और जो कि यहाँ पे भी है, राइट। अब आपका लास्ट बचता है विच इज योर मैग्नेटाइजेशन। तो अगर आपको यही नहीं पता है कि ये होता क्या है तब तो प्रॉब्लम वाली बात है। मैग्नेटिक uh, प्रॉपर्टीज वाले चैप्टर में आप ये चीज सीखते हो, आई होता है इसका symbol, right, where B is given as mu naught multiplied by I. I आपका होता है मैग्नेटाइजेशन और आई का जो यूनिट्स होता है वो भी आपको याद रहना चाहिए which is your ampere per metre, ampere per metre. तो डायमेंशन हो जाएगा ampere L minus one. So A L minus one which is your second one. So D का सेकेंड के साथ मैचिंग है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next question, question number six. ध्यान से देखिए, if the length of the pendulum in a pendulum clock increases by 0.1% then error in time per day is how much. तो टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला होता है in the case of a pendulum clock, तो वो आपको होता है t is equal to two pi under root L by G, ठीक है। तो अगर यहाँ पे हम दोनों तरफ राइट डिफरेंशिएट करें और हमको सिर्फ एल ही राइट साइड में चेंज हो रहा है, so delta T by T को हम लिख सकते हैं यहाँ पे half delta L by L. I hope ये आपको लिखना आता है, ठीक है। एक तरीका हो सकता है कि आप दोनों तरफ लॉग लेके फिर डिफरेंशिएट करो, राइट, अच्छा है। अब हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है that the length increases by 0.1%। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है delta L by L multiplied by 100 is 0.1। तो यहाँ पे अगर हम Delta L by L को रिप्लेस करें तो वो हो जाएगा 0.1 divided by 100, 0.1 divided by 100, right. This is your delta T. और कैपिटल टी को आप राइट साइड मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में यही पूछा गया है what is the total error in time per day. और कैपिटल टी की जगह आप क्या पुट करोगे, एक दिन में आपको कितना सेकंड होता है, ठीक है। हालाँकि आपको लगेगा कि सर यहाँ पे, आ, पहले से ही सॉल्व करके बता रहे, लेकिन आपको याद रहना चाहिए कि एक दिन में कितना सेकंड होता है। That is your 86400 second. तो आपके सॉल्विंग में ये आपको हेल्प कर सकता है। So this is going to be your half into 10 to the power minus 3 multiplied by 86400, right? So ये आपको कितना हो जाएगा, this is going to be your 43200. So you can see this is going to be your 43.2 seconds and this is your option number third. ठीक, चलिए moving on to the next question, question number 7. अच्छा, यहाँ पे भी सवाल आपका एरर से ही संबंधित है। सवाल में हमसे क्या बोलता है, the acceleration due to gravity is found up to an accuracy of 4% on a planet. तो हमें क्या दिया है, हमें दिया हुआ है that delta G by G times 100 is equal to 4. Okay sir, the energy supplied to a simple pendulum to a known mass to undertake oscillation of time period capital T is being estimated. If the time period is measured to an accuracy of 3%, अच्छा, तो हमें delta T by T times 100 भी दिया हुआ है 3. The accuracy to which capital E is known as how much? So हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे पूछा जा रहा है delta E by E into 100 कितना होगा, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, यहाँ पे बात चल रही है एक सिंपल पेंडुलम की। सिंपल पेंडुलम की खास बात यह है कि हम ज़्यादा एंगल की बात नहीं करते हैं। जो आप फॉर्मूला यूज़ करते हो T is equal to 2 pi under root L by G, वो तभी वैलिड है जब आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पेंडुलम का बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत छोटे-छोटे एंगल्स यहाँ पे ये होते हैं, ठीक है। तो ये एंगल हमने मान लिया थीटा नॉट है, this angle is let us say theta naught, ठीक है। हमसे पूछता है कि कितनी एनर्जी इसको सप्लाई करनी पड़ेगी। So energy supplied is equal to the total energy of the system, right. तो मान लेते हैं जब ये अपने हाईएस्ट पीक पे है, राइट, ये अपने हाईएस्ट एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पे है, so at this particular location इसके पास सिर्फ ग्रेविटेशनल एनर्जी ही है, and that gravitational energy is, uh, due to this height. ध्यान से समझिएगा बात को, राइट। अच्छा, तो कितना एनर्जी है इसके पास? इसके पास जो एनर्जी है that is nothing but your M G H. अगर हम यहाँ पे पेंडुलम का ये जो लेंथ है उसको एल मान ले, तो क्या हम इस एच की जगह यहाँ पे लिख सकते हैं L minus L cos theta naught? ध्यान से देखिएगा, अब यहाँ पे हम चाहे तो उस एल को बाहर निकाल सकते हैं। सो वन माइनस, और ये एंगल्स बहुत छोटे हैं, अगर आपका एंगल बहुत छोटा होगा तो कॉस थीटा को आप जनरली वन लेते हो, लेकिन यहाँ पे वन अगर ले लोगे तो आपका एनर्जी जीरो आ जाएगा, which, which doesn't make any sense. तो आपको सेकेंड अप्रोक्सीमेशन तक जाना पड़ेगा। So one minus theta naught square, theta naught square by two, तो इसका इस्तेमाल करेंगे। So one minus cos theta naught की जगह लिखेंगे वन और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, so this is theta naught square by two and you are left with nothing but M G L times theta naught square by two. Anyways, तो ये आपका एनर्जी का हमारे पास फॉर्मूला निकल के आता है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे आपके पास लेंथ है, लेकिन हमें टाइम पीरियड के टर्म्स में फॉर्मूला चाहिए। So that is still fine, क्योंकि टाइम पीरियड होता है two pi under root L by G. अगर दोनों तरफ स्क्वायर कर दे, so T square is equal to four, four, uh, pi square, uh, L by G. तो यहाँ से आप देखिए, आप एल को टेक्निकली लिख सकते थे G T square divided by four pi square. तो यहाँ पे इसको रिप्लेस कर दीजिए। So energy is equal to M G multiplied by, uh, G T square divided by your four pi square times theta naught square by two. अब आपके राइट हैंड साइड में, uh, सिर्फ ग्रेविटी और टाइम पीरियड ही वेरिएबल है, बाकी सब नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे एरर वाला कॉन्सेप्ट लगाए, so delta E by E is equal to, यहाँ पे जी स्क्वायर है तो वो आपको हो जाएगा two delta G by G plus ये आपका टी स्क्वायर है, so two delta T by T. अब क्या है, अब आप दोनों तरफ हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, आप दोनों तरफ चाहो तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपका आर एच एस में क्या है, two delta G by G into hundred, ये आपको हो जाएगा two into four, two into four plus two into three, ये आपको हो जाएगा eight plus six which is your fourteen percent. Fourteen percent is your answer. तो यहाँ पे फोर्टीन हम एंटर कर देंगे, ठीक है। चलिए let's move to the next question, question number eight. सवाल में हमसे पूछता है कि which of the following is not a dimensionless quantity. Dimensionless quantity नहीं है, ठीक है। अच्छा, रिलेटिव मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, तो भैया ये होता है डायमेंशनलेस क्वांटिटी। आपको पता रहना चाहिए mu is equal to mu naught into mu R. So mu R जो कि आपका रिलेटिव परमिएबिलिटी है वो आपको हो जाएगा, आ, म्यू upon mu naught. तो ये आपको डायमेंशनलेस क्वांटिटी है, तो ये आंसर पॉसिबल नहीं है। पावर फैक्टर, अगर आपने ऑल्टरनेटिंग करंट ध्यान से पढ़ा है तो पावर फैक्टर बेसिकली आपका होता है कॉस फाई, ठीक है। अब ये फाई क्या है उसमें अभी हमें इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन power factor basically cos of something होता है, cos of some angle, and this is itself a dimensionless quantity, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूला भी पता हो एग्जैक्टली तो आर बाई जेड होता है, तो ऊपर भी रेजिस्टेंस है और नीचे भी आपको बेसिकली यूनिट रेजिस्टेंस का ही है। सो ये भी आपको एक डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, ये भैया डायमेंशनलेस क्वांटिटी नहीं है, इसका डायमेंशन निकाला जा सकता है, उस पर अभी नहीं जा रहे हो। सो ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही जवाब है। क्वालिटी फैक्टर की अगर बात करें तो अगेन अगर आपने ऑल्टरनेटिंग करंट ठीक से पढ़ा है तो वहां पे आपने पढ़ा होगा लास्ट में, अ, delta omega, अ, sorry omega resonance upon delta omega, तो ऊपर भी आपके पास बेसिकली एंगुलर फ्रीक्वेंसी का ही यूनिट है और नीचे भी उसी का है। सो ये भी आपका गलत ऑप्शन होता, ठीक है। चलिए moving on to the next question, question number nine, अ, देखने में शायद डेंजरस लग सकता है लेकिन उतना ही ईजी सवाल है। If capital E, if capital E and capital H represents the intensity of electric field and magnetizing field. Sir ये क्या है मैग्नेटाइजिंग फील्ड? तो अगेन बच्चा आपको मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, स्टैंडर्ड ट्वेल्थ का ही ये एक टॉपिक है, ठीक है। तो वहां पे आपको इसके बारे में पता चलता है। Respectively then the unit of E by H is what. अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, electric field upon magnetising field, तो इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या हम लिख सकते हैं V by some distance, right? V by some distance, V is your what? Potential difference, right? Uh, what is your H? H is your magnetizing field. B is equal to mu naught into H. आप फॉर्मूला उसमें पढ़ोगे, H का यूनिट ही आपको होता है again ampere per metre, ampere per metre. So इसका यूनिट अगर एम्पियर पर मीटर है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं some sort of current divided by metre, यानी कि some sort of length, right. यहाँ पे सिर्फ डायमेंशन की ही बात चल रही है, यूनिट्स निकालने की बात चल रही है, तो ये यूनिट्स आपको कैंसिल आउट हो जाएगा and V by I, V by I जो है वो बेसिकली आपको रेजिस्टेंस होता है, यानी ई बाई एच का जो यूनिट है वो आपको ओम के बराबर होगा। ऑप्शन नंबर वन जो है इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। सो ये अपना क्वेश्चन नंबर टेन है और ये अगेन आपका एक, अ, अ, units and dimension based question है। अ, यहाँ पे आपको लिस्ट वन है, लिस्ट टू है, हमें मैच करना है। सबसे पहला हमारे पास आता है रिडबर्ग कांस्टेंट। अब ये जो नाम है वो आप पढ़ोगे मॉडर्न फिजिक्स के टॉपिक में, ठीक है। अ, रिडबर्ग कांस्टेंट का आपको एक्चुअली डायरेक्ट यूनिट ही याद हो जाएगा आप जब उसको पढ़ लोगे। अ, मीटर इनवर्स होता है इसका यूनिट, मीटर इनवर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर, अ, लिस्ट टू में, अ, ये थर्ड के साथ मैच होने वाला है, ठीक है। But still for your, uh, curiosity, इसका जो वहां पे कंसर्न्ड फॉर्मूला आप सीखोगे that is your one by lambda is equal to Rydberg constant Z square One by N one square minus one by N two square. यहाँ पे आपका Z होता है एटॉमिक नंबर, डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। N one N two basically आपका, आ, शेल नंबर है, ऑर्बिट नंबर है बेसिकली वो, ठीक है। आ, ये भी डायमेंशनलेस है, यानी कि जो आपका रिडबर्ग कांस्टेंट है that is related to one by lambda. Lambda आपका यूनिट मीटर होता है। अच्छा, बात कर लेते हैं बी का। तो बी में हमारे पास प्लैंक्स कांस्टेंट है, आप energy is equal to H into nu के साथ जा सकते हो। So H is equal to energy upon nu, right. Now dimension of energy is, हर बच्चे को याद रहना चाहिए, M L two T minus two, और डायमेंशन ऑफ फ्रीक्वेंसी होता है आपका टी माइनस वन। तो हमारे पास इफेक्टिवली बचने वाला है M L two T minus one, यानी कि, कि, आ, ये क्या हो जाएगा, मास का KGs metre square second inverse. तो ये किसके साथ मैच हो रहा है, टू के साथ ही मैच हो जाएगा। सो बी का हमारे साथ मैच हो रहा है टू का। अच्छा है, आ, सी को देख लेते हैं। C is your magnetic field energy density. भले ही आपका, आपको इसका फॉर्मूला नहीं भी पता हो, लेकिन हमें नाम दे दिया गया है ना कि यह आपको बेसिकली एनर्जी डेंसिटी है, यानी एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। हालांकि इसका जो फॉर्मूला होता है वो आपको होता है B square upon two mu naught, but still हमें इस फॉर्मूले से कोई मतलब नहीं है। एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम है, यानी कि ऊपर में होगा डायमेंशन ऑफ एनर्जी और नीचे में होगा डायमेंशन ऑफ वॉल्यूम। तो ये इफेक्टिवली हो जाएगा M L minus one T minus two, which is nothing but your K G metre inverse second minus two. और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर्थ वन। सो ये आपको हो जाएगा फोर्थ। डी क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी, तो उसको हम निकाल सकते हैं, आ, काफ़ी फॉर्मूलाज है, we can, uh, go with Stokes law, six pi eta R V, right? So eta is proportional to force upon R into V. So dimension of force आपको हो जाता है M L T minus two, नीचे R है, अ, यानी डायमेंशन ऑफ लेंथ, और वेलोसिटी होगा dimension L T minus one. तो ये आपको L से L खत्म हो जाएगा, आपके पास बचेगा M L minus one T minus one. तो ये आपको हो जाएगा K G per meter second inverse. So this is your which one, one one, first one. तो ये आपको हो जाएगा फर्स्ट। सो आप देख सकते हैं three two four one, three two four one is your option number second. ठीक है, तो ये तो हमने यहाँ पे कंप्लीटली सॉल्व किया, लेकिन आप देखोगे कि आप जैसे ही दो या मैक्सिमम तीन भी सॉल्व कर लेते हो तो ऐसे ही आपको आंसर मिल जाएगा। तो एग्जाम में चारों करने की जरूरत नहीं है, तीन भी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक, चलिए let's move to the next question, question number eleventh, right. If force, ध्यान से पढ़िएगा, if force, length and time are taken as a fundamental quantities then what will be the dimension of density. ठीक है, तो ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट है जो कि हमने अपने कॉन्सेप्ट वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है। सो डेंसिटी is proportional to force कुछ पावर ए हो सकता है, लेंथ कुछ पावर बी और टाइम कुछ पावर सी होगा, राइट। नाउ डेंसिटी का डायमेंशन क्या होगा? मास पर यूनिट वॉल्यूम, यानी कि M L minus three, right, proportional to force का डायमेंशन होता है M L T minus two, तो इस पे पावर ए है, लेंथ पे पावर बी है और टाइम पे पावर सी है। सो, यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो मेरे पास आर एच एस में है एम की पावर ए, एम की पावर ए, एल की पावर मेरे पास है यहाँ पे ए प्लस बी और टी की पावर कितनी है, यहाँ से आएगा माइनस टू ए और यहाँ से आ जाएगा सी। अगर हम लेफ्ट साइड और राइट साइड कंपेयर करें तो यहाँ पे एम की पावर वन है और यहाँ पे ए है, यानी कि ए जो है वो वन के बराबर है। अच्छा है, यहाँ पे आपके पास एल की पावर है माइनस थ्री और यहाँ पे आपके पास एल की पावर है ए प्लस बी। ए की वैल्यू ऑलरेडी वन है, सो वन प्लस बी, यानी कि हमें पता चल गया है कि बी की वैल्यू माइनस फोर है। एल एच एस में टी की पावर कुछ है ही नहीं, यानी जीरो, और आर एच एस में माइनस टू इंटू ए और ए की वैल्यू तो वन है और सी, तो सी की वैल्यू आ जाती है टू। तो हमारे पास क्या बन जाएगा यहाँ पे, एफ की पावर ए यानी वन, एल की पावर बी यानी माइनस फोर और टी की पावर सी यानी कि two. So F L minus four T two, which is your option number one. ठीक, चलिए moving on to the next question, question number twelve. Again आप देख सकते हैं मैच द फॉलोइंग है, तो बहुत सारा सवाल पूछा गया है भर भर के। टॉर्क का dimension, impulse, tension, surface tension, this one is actually quite easy, right, है कि नहीं। टॉर्क का फॉर्मूला में आ, यहाँ पे आप लेंथ इंटू फोर्स करने वाले हैं। सो आप देख सकते हैं dimension of R is L and dimension of force is M L T minus two, right. So basically M L two T minus two हो जाएगा आपका टॉर्क का dimension, which is your third one. तो इसका मैचिंग थर्ड के साथ चला जाएगा। इंपल्स, इंपल्स जो होता है वो आपको होता है बेसिकली चेंज इन मोमेंटम। तो जो डायमेंशन मोमेंटम का है वही डायमेंशन इंपल्स का भी होगा। अब मोमेंटम क्या होता है, mass into velocity, mass into velocity. So mass का डायमेंशन एम और वेलोसिटी का dimension L T minus one. So M L T minus one which is your first one. ठीक है, टेंशन, टेंशन तो भैया फोर्स ही है, यानी कि M L T minus two which is your fourth one, right. Surface tension वो आपको होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ, यानी कि M L T minus two divided by length, यानी कि एम सिर्फ T minus two. So M T minus two which is your second one. तो आप देख सकते हैं बड़े ही प्यार से सॉल्व हो गया है three one four two, three one four two which is your option number one. ठीक है, चलिए let's move to the next question, question number thirteen. Which of the following equations is dimensionally incorrect? ठीक है, सो अब यहां पे ध्यान से देखिए, यहाँ पे लगभग आपको एक स्टैंडर्ड फॉर्मूलाज हैं। अगर आपने फ्लूइड्स में आपको याद हो कैपिलरी राइज का फॉर्मूला यही होता है, H is equal to two S cos theta upon R rho g. S यहाँ पे सरफेस टेंशन है, तो ये इक्वेशन बिल्कुल सही है, तो ये डायमेंशनली सही रहा होगा। तो ये आंसर नहीं हो सकता, हमें इनकरेक्ट इक्वेशन को ढूंढना है। So this can not be the answer because equation is correct. अच्छा, work is equal to torque into theta, तो ये भी सही है। रोटेशनल वर्क डन जो होता है वो आपको टॉर्क इनटू एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ही होता है, तो ये इक्वेशन भी सही है, तो ये आंसर सही नहीं हो सकता। अच्छा, एक्चुअली ये जो है ना, ये अगर बच्चों को ध्यान में तो आपको डायरेक्टली दिख जाएगा। एक बहुत थिन पाइप में जो आपका फ्लो रेट का फॉर्मूला होता है, फ्लो रेट यहाँ पे कहा जा रहा है dV by D T, right, dV by D T. अच्छा, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, ये जो वी है ना वो वॉल्यूम है, वो वेलोसिटी नहीं है। सो वॉल्यूम फ्लो रेट का जो फॉर्मूला होता है वो यही होता है, pi pressure radius of pipe A to the power four eight eta L. तो ये dV by D T होता है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ वेलोसिटी है। अगर नीचे टाइम होता तो डायमेंशनली करेक्ट होता ये इक्वेशन, लेकिन ये डायमेंशनली इनकरेक्ट इक्वेशन है। सो ये बेसिकली फॉर्मूला अगर आपको पता है तो आप इसको बहुत ईजिली टिक कर पाते, अदरवाइज आपको डायमेंशन लिख लिख के चेक करना होता है, ठीक है। ये आपको कहलाता है पॉइजलीज लॉ, राइट। सो यही हमारा सही जवाब है। थर्ड में क्या है, J which is your current density, E del E upon del T. तो इसको चेक कर सकते हैं हम लोग, ध्यान से देखिए आरएचएस में आपके पास क्या है, del E upon del T, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखें, ये आपका ई है, यहाँ पे आपके पास बेसिकली इलेक्ट्रिक फील्ड है, है ना। अब इलेक्ट्रिक फील्ड को हम किस तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं, हमको सिर्फ डायमेंशन चेक करना है ना। तो इलेक्ट्रिक फील्ड को हम यहाँ पे लिख सकते थे ड्यू टू अ चार्ज, आपका जो एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है that is nothing but your K Q divided by R square. K की जगह हम लिखते हैं यहाँ पे one by four pi epsilon Q divided by R square multiplied by, नीचे में आपके पास एक टाइम का भी होता टर्म, तो इसका डायमेंशन इसका डायमेंशन से कैंसिल हो जाएगा। फोर पाई तो आपका है डायमेंशनलेस, आपके पास ऊपर में चार्ज है, नीचे में टाइम है, यानी कि आपके पास आ गया current upon R square, current upon R square. Current और आर स्क्वायर का मतलब क्या हो गया, बेसिकली वो एरिया का डायमेंशन है। सो करंट अपॉन एरिया है, और लेफ्ट साइड में भी आपके पास करंट डेंसिटी था, यानी कि करंट अपॉन एरिया, तो ये भी आपको डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशन है, तो ये भी जवाब गलत ही होता। I hope पूरा क्लियर है, हमने यहाँ पे चारों ऑप्शन को अच्छे से डाइसेक्ट कर लिया है। ये टिक करने के लिए जैसे कि मैंने कहा आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए था ताकि आप इसको ईजिली सॉल्व कर पाते। अदरवाइज आपको यहाँ पे प्रेशर का डायमेंशन, ए का डायमेंशन, ईटा का, लेंथ का पुट करके फिर चेक करना पड़ता। ठीक है, चलिए let's move to the next question, question number 14। Again एक सिमिलर पैटर्न का सवाल है। If velocity, time t and force F are chosen as the base quantities, the dimension of mass will be how much, right? तो अच्छा, तो हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, mass is basically proportional to F की पावर A, uh, T की पावर B and your velocity की पावर C, राइट? अब मास का डायमेंशन तो आपका m ही होता है, uh, फोर्स का dimension M L T minus two, इसकी पावर A, टाइम का डायमेंशन टाइम होगा, and v is your velocity यानी कि L T minus one, right? तो आपके पास यहाँ पे हो गया m, uh, proportional to m की पावर a, L की पावर यहाँ पे a है और यहाँ पे c है, तो ये आपको हो जाएगा a प्लस c और t की power minus two A plus B minus C. अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पे m की पावर 1 है, यहाँ पे m की पावर a है, यानी कि a की वैल्यू 1 हो गया श्योर शॉट। लेफ्ट साइड में L की पावर कुछ नहीं है, यानी कि 0 is equal to A plus C, और A की वैल्यू ऑलरेडी 1 है, तो हमको पता चल गया कि C की वैल्यू जो है वो माइनस वन होने वाली है। यहाँ पे आप ध्यान से, से देखिए t की पावर कुछ है लेकिन लेफ्ट साइड में t की पावर कुछ नहीं है, तो 0 is equal to minus two A plus B minus C. अगर आपको ध्यान है तो हमने ऑलरेडी a की वैल्यू 1 पता की है, सो माइनस टू, बी की वैल्यू हमें निकालनी होगी और c की वैल्यू माइनस वन है, तो यहाँ पे पुट किया तो ये प्लस वन हो जाएगा, यानी कि b की वैल्यू आ रही हमको प्लस वन। ठीक है, तो अब हमारा आंसर आ गया, f की पावर a, a की वैल्यू 1 है, t की पावर b, b की पावर b, b की वैल्यू भी 1 है और वेलोसिटी की पावर c है और c की वैल्यू माइनस वन है। So F T V minus one, F T V minus one, which is your option number 2। So this is your correct answer. ठीक है, तो ये अपना क्वेश्चन नंबर 15 है और ये सवाल अपना Vernier Caliper का है। सवाल इजी है लेकिन, अ, अ, सॉल्व वही कर पाएगा जिसे आइडिया है Vernier Caliper के कॉन्सेप्ट का। ठीक है, तो अगर नहीं आइडिया है तो ज़रूर से हमारे, अ, कॉन्सेप्ट वीडियो को देखें ऑन Vernier Caliper, आपको ये सवाल फिर बहुत ईजी लगेगा। सवाल में हमसे बोलता है the diameter of a spherical bob is measured, diameter of a spherical bob is measured using a vernier caliper. 9 division of the main scale, uh, are equal to 10 divisions of the vernier scale. यानी कि, यानी कि जो एक वर्नियर स्केल डिवीजन होगा वो कितना हो जाएगा, आप ध्यान से देखिएगा। One main scale division is 1 mm, one main scale division is 1 mm, right? So one vernier scale division is nothing but your 9 mm, 9 mm divided by your 10. This is your 0.9 mm. ये आपको हो जाएगा एक वर्नियर स्केल डिवीजन। इसका मतलब जो आपको लीस्ट काउंट है इस डिवाइस का, that is nothing but your 1 MSD minus 1 VSD, which is your 1 uh, minus 0.9, this is your 0.1 mm. This is going to be your least count of the instrument. Okay. Uh, the main scale reading is 10 mm and the eighth division of vernier scale can uh, was found to coincide exactly with the uh, with one of the main scale division. If the given vernier caliper has a positive zero error of 0.04 centimeter, then the radius of the bob is this much, right? So basically हम यहाँ पे final reading ही लिख रहे हैं। Final reading जो आपको होता है that is how much? ये आपका हो गया main scale reading. So MSR main scale reading plus plus least count multiplied by number of division जो आपका मैच कर रहा है which is eighth in this case. और यहाँ पे आपको पॉजिटिव जीरो एरर है तो आप माइनस करोगे इस एरर को आपके फाइनल रीडिंग में से, ठीक है। So this is your 10 mm, right? Least count is 0.1 multiplied by 8 minus error is 0.04 centimeter, यानी कि 0 point, how much? 0.4 mm. तो ये आपको हो जाएगा 10 plus 0.8 minus 0.4, this is your 10.4 mm, right? 10.4 mm. लेकिन ये आपने पता किया है क्या? ये आपको बेसिकली डायामीटर है, डायमीटर है। हमसे लास्ट में क्या बोल दिया गया? Radius of the bob is how much, यानी कि जो आपका रेडियस है वो इसका हाफ हो जाएगा which is your 5.2 mm, ठीक है। आप इसे क्या लिख सकते हो? This is your 0.52 centimetre, यानी कि 52 into ten to the power minus two your centimetre. तो यहाँ पे 52 हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सवाल आपको एक इंटीजर बेस्ड क्वेश्चन था और इस तरीके से हम इस सवाल को इजीली हैंडल कर सकते थे, ठीक है। चलिए let's move to the next question. Let's move to the next question, question number 16. A student determined Young's modulus of elasticity using the formula this much. तो आपके पास यहाँ पे एक बड़ा ही अजीब और गरीब फॉर्मूला है, y is equal to mgl cube divided by 4b d cube delta, ठीक है। The value of gravity is taken to be this much without any significant error. तो ग्रेविटी में बेसिकली कोई भी एरर नहीं है और his observation are as follows. Physical quantity लिखा हुआ है, फॉर एग्जांपल मास है तो least count of the equipment was 1 gram and the observed value is 2 kilograms. तो हमसे फाइनली क्या पूछा गया है? Fractional error in the measurement of Young's modulus is how much. तो हमसे basically delta Y by Y पूछा गया है। सो, आप इसको इजीली लिख सकते हो ऐसे, delta Y by Y is equal to, ये आपको हो जाएगा delta M by M plus, gravity में तो कोई एरर है ही नहीं, uh, 3 times delta L by L plus नीचे में आपका डेल्टा बी बाई बी है plus three delta, three delta D by D plus delta Del by del, right. आप हमेशा एरर को ऐड करते जाते हो, हमें मैक्सिमम पता करना होता है, राइट। अच्छा, now delta M by M, जहाँ तक बात है डेल्टा एम की, न्यूमरेटर में आप बेसिकली लीस्ट काउंट पुट करोगे, सो डेल्टा एम आपका हो जाएगा 1 ग्राम, तो 1 लिखा है। मास आपका मेजर्ड वैल्यू इज 2 किलोग्राम। अब हमें यूनिट्स को सेम रखना है, ऊपर अगर ग्राम लिया है तो नीचे भी ग्राम में ही रखेंगे। Plus 3 multiplied by delta L यानी कि 1 एम एम, ये आपका 1 मीटर है तो आप इसे भी एम एम में ही पुट करेंगे, ठीक है। डेल्टा बी यानी कि 0.1 एम एम, ये आपका 4 सेंटीमीटर है तो इसे भी आप एम एम में कन्वर्ट करें पहले तो 40। 3 मल्टीप्लाइड बाई डेल्टा डी यानी कि 0.01, 0.01 एम एम, ये आपका 0.4 सेंटीमीटर है, एम एम में किया तो 4 हो जाएगा सिर्फ। Delta del which is again 0.01 divided by 5 M M है तो हम इसे लिख देंगे, सॉरी ये तो आपका ऑलरेडी एम एम में ही है, ठीक है। अच्छा, ये कितना हो जाएगा, ये आपको कितना हो जाएगा, आप ध्यान से देखिएगा, क्यों ना हम लोग एक common ten to the power minus three के फॉर्मेट में ही सबको लिखते हैं। सो इसको हम लिख सकते थे 0.5 times ten to the power minus three plus ये आपको हो जाएगा 3 into ten to the power minus three plus 0.1 by forty. तो अगर इसको यहाँ से हटा दिया तो नीचे आपका आ जाएगा एक और 0, तो ये आपको कितना हो जाएगा, ये आपको दिख रहा है होते हुए 2.5 into ten to the power minus three plus ये आपको कितना हो जाएगा, uh, this is going to be your 7.5 into ten to the power minus three plus और ये वाला अपना कितना आ जाएगा, this is going to be your 2 into ten to the power minus three. तो अगर यहाँ पे हम लोग ten to the power minus three को ही कॉमन ले ले तो ये अपना हो जाएगा 0.5 plus 3 plus 2.5 plus 7.5 plus 2, ये आपका हो जाएगा 10, 10 plus 2 12, 15, 15.5, 15.5 into ten to the power minus three, minus three. तो ये अपना आंसर है और अगर हम इसे इस फॉर्मेट में लिखें तो इसके साथ ये मैच कर जाएगा। So option number 2 is your final answer, ठीक है। चलिए let's move to the last question which is your 17th. Uh, two resistors R1 and R2 are connected in parallel. The equivalent resistance of their parallel combination would be how much, right? तो आपके पास R1 है, आपके पास R2 है। सो आपका जो R equivalent होगा ना, फाइनल R equivalent, वो भी basically R equivalent plus minus delta R equivalent के फॉर्मेट में आएगा। तो मेरा जो आंसर आएगा वो फाइनली कुछ ऐसा आने वाला है, ऐसा आने वाला है, ठीक है। आर इक्विवेलेंट हमको निकालना आता है, आपके पास आर वन है, आपके पास आर टू है, फोर ओम एंड फोर ओम, तो उसका आर इक्विवेलेंट टू ओम्स ही आएगा। उसका आर इक्विवेलेंट जो है वो R one R two upon R one plus R two से आप दो ओम निकाल लोगे। सो आपका answer two plus minus delta R equivalent. अब सवाल उठता है डेल्टा आर इक्विवेलेंट का, तो देखिए, so one by R equivalent is nothing but one by R one plus one by R two. अगर हम लोग दोनों तरफ डिफरेंशिएट करें तो ये आपको बेसिकली हो जाएगा minus D R equivalent upon D R equivalent square is equal to minus D R one upon R one square minus D R two upon R two square, ठीक है। हर तरफ माइनस ही है तो माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए माइनस वन से। सो आपके पास जो बचने वाला है चीज, अच्छा इस डी की जगह हम लोग डेल के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। So delta R equivalent is equal to R equivalent square, this is going to be your delta R one divided by R one square plus delta R two upon R two square. R equivalent is what, two, two का स्क्वायर हो जाएगा आपको फोर, डेल्टा आर वन यानी कि ये वाली term point eight, this is your point eight divided by R one यानी कि फोर का स्क्वायर, तो ये आपको सिक्सटीन हो जाएगा, plus delta R two is your point four, so ये आपको point four divided by R two का स्क्वायर यानी कि अगेन फोर का square which is your sixteen. So इसको कट किया तो ये फोर हो जाएगा, ये भी आपको फोर हो जाएगा, this is your point two plus point one, this is your point three, point three यानी जो अपना फाइनल आंसर है that is your two plus minus point three, two plus minus point three which is your option number third, ठीक है। चलिए आई होप आपको ये पूरा सेशन समझ में आया है, और अगर आप, आ, और अपडेटेड रहना चाहते हैं कि और कौन सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस या फिर कौन से कॉन्सेप्ट वीडियो आने वाले हैं, तो आप ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को भी हिट करके रखिए so that you don't miss any of the notifications, ठीक है। हम लोग मिलते रहेंगे, तब तक के लिए take care and bye bye.